बृहस्पति की बात करें, बृहस्पति जो है इसको नौ ग्रहों में गुरु कहा जाता है और ये मंत्रणा का स्वामी है, यानी ग्रहों में गुरु है और मंत्री है, पुरोहित भी है। व्यक्ति के अंदर धर्म कितना है, व्यक्ति के अंदर सात्विकता कितनी है, इसके पीछे जो ग्रह होता है वो होता है गुरु, यानी कि बृहस्पति। बृहस्पति के कमजोर होने पर मोटापे की समस्या, अहंकार की समस्या, पेट के रोग और अधर्म का मार्ग व्यक्ति को मिलता है। व्यक्ति गलत मार्ग पर, अधर्म के मार्ग पर चलने लगता है। बृहस्पति की मजबूती के लिए प्रातःकाल बृहस्पति के मंत्र का जप करना चाहिए। सुबह के समय बृहस्पति के मंत्र का जप करना उपयुक्त होता है, उत्तम होता है। और बृहस्पति का जो मंत्र होगा वो होगा ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः। ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः। इस मंत्र का जप करना बृहस्पति के हिसाब से बहुत ही अनुकूल होगा, बहुत ही उत्तम होगा। और अगर आप बृहस्पति के मंत्र का जप करना चाहते हैं तो इसके लिए हल्दी की माला से मंत्र जपें या रुद्राक्ष की माला से मंत्र जपें तो अच्छा रहेगा। शुक्र की बात करें, शुक्र जो है ये ग्रहों का मंत्री है और किसी भी व्यक्ति के सुख के पीछे जो ग्रह होता है वो शुक्र होता है। इसको भी ग्रहों का मंत्री तो कहते हैं, लेकिन ये व्यक्ति को जीवन में सुख प्रदान करता है, हार्मनी देता है, हैप्पीनेस देता है। अगर शुक्र कमजोर है तो पारिवारिक और किसी भी प्रकार का सुख जीवन में नहीं मिलता। शुक्र को अगर आप मजबूत या बेहतर करना चाहते हैं तो भोर के समय में या रात्रि के समय में शुक्र के मंत्र का जप करना चाहिए। भोर के समय में या रात के समय में शुक्र के मंत्र का जप करना बेहतर होगा। और शुक्र का मंत्र होगा ओम शुं शुक्राय नमः। ओम शुं शुक्राय नमः। इस मंत्र का जप करना शुक्र के लिए फायदेमंद होगा। और शुक्र का जो मंत्र जपेंगे वो जपेंगे स्फटिक की माला से या सफेद चंदन से। शुक्र का मंत्र स्फटिक की माला से या सफेद चंदन से जपना सर्वोत्तम रहेगा।
शनि की बात करें, शनि को ग्रहों का सेवक माना जाता है और इसको दंड का अधिपति मानते हैं, न्याय का स्वामी भी मानते हैं। व्यक्ति के कर्म का फल प्रदान करता है। अगर शनि कुंडली में कमजोर हो तो व्यक्ति को रोजगार की समस्या होती है। साथ ही साथ हर कदम पर व्यक्ति को संघर्ष का सामना करना पड़ता है, हर कदम पर व्यक्ति संघर्ष करता है। शनि की समस्याओं से निपटने के लिए शनि मंत्र का जप किया जाता है संध्या काल में, सूर्यास्त के तुरंत बाद अगर आप शनि का मंत्र जपें तो यह बहुत अच्छा होगा। और मंत्र होगा ओम शं शनैश्चराय नमः। ओम शं शनैश्चराय नमः, ये शनि का मंत्र होगा जो विशेष फायदेमंद रहेगा। और मंत्र जप करेंगे रुद्राक्ष की माला से तो बहुत फायदेमंद होगा। राहु की बात करें, राहु एक छाया ग्रह है और ग्रहों में इसे हम सैनिक मानते हैं, सेना का सैनिक है ये, छाया ग्रह है, व्यक्ति के जीवन के रहस्यों से संबंध रखता है। अगर राहु का प्रभाव बुरा हो तो जीवन की समस्याओं का कारण पता नहीं चलता, सब कुछ रहस्य हो जाता है। राहु को नियंत्रित करने के लिए राहु के मंत्र का जप रात के समय में करना चाहिए और राहु का मंत्र है ओम रांग राहवे नमः। ओम रांग राहवे नमः, ये मंत्र है। मंत्र का जप रुद्राक्ष की माला से करना सबसे ज्यादा उत्तम होगा। केतु की बात करें, केतु को भी सैनिक ही मानते हैं और केतु भी छाया ग्रह है। व्यक्ति की गोपनीय समस्याओं और अध्यात्म से संबंध रखता है। अगर केतु जीवन में खराब हो जाए तो व्यक्ति को गोपनीय समस्याएं परेशान करती हैं। व्यक्ति तंत्र मंत्र के गलत मार्ग पर चला जाता है। केतु को नियंत्रित करने के लिए केतु के मंत्र का जप रात के समय में करना चाहिए और केतु का मंत्र होगा ओम केंग केतवे नमः। ओम केंग केतवे नमः, ये केतु का मंत्र होगा। और केतु के मंत्र का जप रुद्राक्ष की माला से करना उपयुक्त होगा, उचित होगा। तो किस ग्रह से कौन सी समस्या पैदा होती है और किस ग्रह के लिए किस समय किस माला से मंत्र जपना चाहिए, इस विषय पर हम चर्चा कर रहे थे।